मुंबई मनपा के ब्रसचार को उजागर करने के लिए भाशपा द्वारा जागर मुंबई जाहिर सबा का आयोजन मुंबई के माहिम विदा सबा के सामना प्रेस के पास में आयोजित किया गया जहां बड़ी संख्या में वहां की जनता मौजूद रही और उनके समक्ष भाशपा मुंबई अध्यक्ष आशी सेलार ने जनता को संभोधित करते वे मनपा में हुए ब्रस्टा चार को जनता के समक्ष रखाए इस दोरान वहां की जनता आशी सेलार के बाद पर जम कर ताली बजाती रही क्या कुछ कहना था मीडिया से बाशित में आशी सेलार का देखिये मुंबई से खास रिपोर्ट सुरक्षित दानी धोका ही तुष्टी करन लांगूल चालनानी भ्रस्टा चारा मुले होनार होते है या बद्दल मुंबई च्या शक्तिला जागुरूत करन या साटी जागर मुंबई चा खारेकर मा है मुंबई सर्व विदान सबे मदे आमी करतो दाथ सोडावी सबाय या ठिकानून मांडलेली गोष्ट राजक्यारनाचा पली कडे आता तरी उद्दव जुन चा शिवसेनेचा काना मदे आवाज करील आणी त्यानना तुष्टी करन लांगूल चालना पासून विकासाचा मुद्यावर आण्याचा तो विचार करील या भावन नियानाके आमी सबाग लेली आ है नगर सिवकान मदे भारती दा पक्षाचा आणी खाल्चा सतरावर बांदली संगर्दनाई भारती दा पक्षाची है आणि ताम उले आमी सर्व मुंबई करांची सिवा करतो अन्य पक्षाजा कुणाचा बाले केला इमी मानित असने सर राज्यपल जाहे जन्ना वृद्धा स्रमवार जागाय मुलेलने तन्ना महारास्टाथ पाटोले जातो आसा पत्रकार परशिले इदो टाकरेणले मुलासवाट तर राज्यकारन करना वे कुटलै इस स्तरावर दाउन तने राज्यकारन कराव तो तेंच्या आसले ले आ संस्कूरती चा याँ स Mouse upbringing दर्शन करता आमाला मात्र स्पश्ट सांगितले आमी कि राज्य पालांच च्छत्रपती शिवाजी महाराजांचा संदरबाद बाशनातले वक्तव्य हेस साफ सुखीचे आमी तचाशी अस्रमताओ आरश्ट बद्द ची देखिल हाग दिली जाना रहे अश्य प्रकर्चे देखिल मंटले आता हाता मदे काईच मुद्दा मिडाला नाही तो राजकारणात स्वताची गेलेली पद वाचवणया साथी राजकी आंदोलन होती तैचावर माला भाश्य कराईचे नहीं स्वपन बगाईला टैक्स लागत नहीं आणी घरात बसले लानी तो स्वपन राजरोज पने बगावी उद्दव जी तुमी नक्की स्वपन बगाई सिर्फ मुंबई महानगर पालिका को जीतने के लिए तुष्टी करण और अपिजमेंड की पॉलिटिक्स उद्दव जी की शिवसिना किस हद तक कर सकती है इसका यह उदारन है वैसे भी किसी के मौत पर या उसके मुर्डर पर राजनिती करना ये ठीक बात नहीं हम मानते है लेकिन सवाल तब उठता है जब श्रद्दावालकर क्या उसकी कुरूर हत्या करने के बाद उस पर समवेदना प्रकट करना या उसका पर जो आरोपी है उसको फासी मिले इस प्रकार की मांग का समर्तन्न करना ये उद्दव जी की श्वस्यना की क्या मजबूरी है कि इस श्रद्दावालकर के प्रकरन से वो कुद को बचा रही है ये बात तो सपष्ट है राष्टिय स्वेंस्यवक्ष संग हो अन्य धल हो अन्य संगडना हो वो हिंदूों की एकत्रीत होने पर ही देश एकत्रीत रहे तक ग्रहेगा इस भावना को रखते है सबका साथ सबका विकास ये भारतिय इंतापारटी का कारेकरम है लेकिन हिंदूों में भी हिंदू और नव हिंदू दो प्रकार आज तक किसी ने नहीं रखे हिंदूों को डिवाइड करने की बात को किसी ने भी नहीं कहा वो बात लगातार उद्दव जी ने कही है हिंदूों को बटवारा करने की जभूमिक आका उद्दव जी के पीछे की योजना क्या है यह हमारा सवाल है